Hello everyone, आज हम आपको इस वीडियो के माधे हमसे बताएंगे कि क्या इस बार ALP and Technician की एक्जाम में नॉर्मालाइजेसन होगा, नॉर्मालाइजेसन का मतलब क्या होता है, क्या ऐसा हो सकता है कि अगर पेपर टफ है और आपने केवल 35 स्कोर किया है, तो नॉर्मालाइजेसन के बा सवाल है यहाँ कि क्या ALP and Technician के एक्जाम में नॉर्मालाइजेसन होगा, हाँ, हमेशा होता है, क्यों नहीं होगा, मालो आप और आपका एक फ्रेंड्स, दोनों ने एक्जाम दिया, दोनों फढ़ने में एक जैसे हैं, उसका मोर्निंग में फेपर था, जो कि इजी था, तो आपका इवनिंग सिफ्ट में एक्जाम पड़ गया, तो आपने केवल 40 एटेम्ट किया, तो यहाँ पे आपका 40 और उसका 45 क्यों आया, तो सीधी से बात है कि उसके पेपर का जो लेवेल था, वो इजी था, और आपका थोड़ा तफ था, इसलिए उसका आपसे पांस नंब का यूज कर दिया जाता है, यानि माक्स को थोड़ा इंक्रीज, डिक्रीज कर दिया जाता है, नंबर को थोड़ा बहुत घटा वड़ा दिया जाता है, यानि जिसके 40 थे, उससे 43 मिल जाएंगे, और जिसके 45 है, उससे थोड़ा सा डिक्रीज करके 42 या 43 कर दिया जाएंगे और ये दोस्तो shift wise normalization के थ्रू होता है इसमें भी categories है generally दोस्तो तीन तरीके का normalization होता है एक होता है shift wise normalization दूसरा होता है marks wise normalization और तीसरा होता है shift and mark wise तो अब इसको जल्दी से समझ लो असान भासम बिल्कुल suppose that किसी shift में 1 lakh student exam में appear हुए तो उसमें से कुछ सवाल का 80,000 यानि एक लाख में 80,000 student ने सही जबाब दिया तो इसे क्या पता चलता है इसे पता चलता है कि paper का level जो था वो easy था और मालो कि आपने जो exam दिया है आपके shift में भी total 1 lakh student exam दिये तो उसमें से कुछ ऐसे सवाल है जिसको 1 lakh student में से केवल 10,000 student ने बनाया है यानि कि paper का level tough होने के बाद भी आपने उन सवालों को बना लिया है जो tough थे लेकिन ज़्यादा attempt नहीं कर पाए तो होगा क्या कि जब finally normalize किया जाएगा तो आपको अगर उस question पे one marks मिले चाहिए उसको increase करके 1.5 या 1.4 कर दिया जाएगा क्योंकि शवाल बहुत tough होने के करण paper level tough होने करण बहुत ही कम लोग attempt कर पाए इसलिए marks थोड़े बहुत normalization के बाद बढ़ा दिया जाते है और कभी-कभी तो दोस्तो ऐसा होता है कि सवाल ही गलत होते है तो वहाँ पे आपको एक number bonus marks मिले का chance बढ़ जाता है तो यहाँ बिल्कुल सीधी और असान भासा में मैंने समझा दिया है वैसे इसका formula भी होता है निकालने का और हर categories के लंबे चोड़ explanation होते है इसलिए मैं ज़्यादा detail में नहीं गया easy way में समझाया नहीं तो दोस्तो यह 30 मिनट का लंबा चोड़ा वीडियो बन जाता है तो आप बिल्कुल निस्चींत रहे है फ्रेंस हो सकता है कि paper level tough होने के कारण आपके भी number थोड़े बहुत बढ़ जाए normalization होने के बाद दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो like जरूर कर दीजगा और comment करके अपनी राय दीजगा और group में share जरूर कर दीजगा सुफ्रेंस आज के लिए बस इतना ही मिलती है आप से एक नए वीडियो के साथ तब तक लिए इजाज़त दिजिए जाहिन